स्वागत है आपका Tandurust Jeevan चैनल पर। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए Cervix यानी कि गर्भाशय ग्रीवा का कितना खुलना ज़रूरी होता है। बहुत से लोगों के मन में ये सवाल है और कुछ ने कमेंट करके भी पूछा था कि Cervix यानी कि गर्भाशय ग्रीवा, जिसे कि बच्चेदानी का मुंह भी कह सकते हैं, वह प्रेगनेंसी के कौन से हफ्ते खुलता है। तो दोस्तों, असल में प्रेगनेंसी के दौरान Cervix यानी कि बच्चेदानी के मुंह के खुलने का कोई निश्चित समय नहीं है कि गर्भावस्था के ये किस हफ्ते खुले। सीधी बात यह है कि प्रेगनेंसी की लास्ट स्टेज पर Cervix खुलना शुरू होती है, यानी कि प्रसव का समय पास आने पर गर्भाशय ग्रीवा अपने आप नरम होकर फैलती है और धीरे-धीरे खुलती है। यह प्रेगनेंसी के दौरान डॉक्टर द्वारा दी गई ड्यू डेट, जिसे कि ईडीडी यानी कि एस्टिमेटेड डेट ऑफ डिलीवरी भी कहते हैं, पर भी खुल सकती है। ड्यू डेट के कुछ दिन पहले भी खुल सकती है और ड्यू डेट के कुछ दिन बाद भी। दोस्तों, आमतौर पर डॉक्टर गर्भवती महिला को जो ड्यू डेट देती हैं वह उसके लास्ट पीरियड के बाद उसमें 40 हफ्ते जोड़कर दी जाती है और ये सिर्फ एक डिलीवरी की अनुमानित तारीख होती है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि डिलीवरी भी उसी दिन होगी। डिलीवरी प्रेगनेंसी के सैंतीसवें हफ्ते से लेकर चालीसवें हफ्ते या फिर ज़्यादा से ज़्यादा बयालीसवें हफ्ते तक कभी भी हो सकती है। तो कहने का मतलब है कि जो Cervix है वह प्रेगनेंसी के सैंतीस हफ्ते से लेकर चालीस हफ्ते या फिर ज़्यादा से ज़्यादा बयालीसवें हफ्ते तक कभी भी खुल सकती है। दोस्तों, मैं यहाँ प्री मैच्योर डिलीवरी की बात नहीं कर रहा, क्योंकि प्रेगनेंसी के सैंतीस हफ्ते से पहले जो डिलीवरी होती है वह प्री मैच्योर डिलीवरी कहलाती है। मैं यहाँ बात कर रहा हूँ प्रेगनेंसी के नॉर्मल टाइम पर Cervix के खुलने की। तो इसका सीधा मतलब है कि जब डिलीवरी का समय पास आता है तभी Cervix धीरे-धीरे नरम होकर फैलना शुरू करती है और फिर धीरे-धीरे खुलती है। फिर चाहे Cervix के खुलने का प्रोसेस सैंतीसवें हफ्ते में शुरू हो, अठतीसवें, उनतालीसवें, चालीसवें हफ्ते में हो या फिर बयालीसवें हफ्ते में। Cervix के खुलने का ये प्रोसेस नेचुरली होता है, अपने आप होता है। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि दर्द भरे संकुचन यानी कि कॉन्ट्रैक्शंस के बीच शुरुआत में Cervix एक से दो सेंटीमीटर खुलती है, फिर तीन से चार सेंटीमीटर और इसी तरह जब Cervix दस सेंटीमीटर तक खुल जाती है तभी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल हो पाती है। और ये सब कुछ डॉक्टर वेजाइनल एग्जामिनेशन यानी कि फिंगर टेस्ट करने के बाद महिला को बताती हैं कि Cervix कितने सेंटीमीटर तक ओपन हो चुकी है और अभी कितना खुलना बाकी है।
डॉक्टर वेजाइनल निरीक्षण करने के बाद Cervix के फैलाव को देखकर बता देती हैं कि कब तक डिलीवरी हो जाएगी और जब तक Cervix यानी बच्चेदानी का मुंह 10 सेंटीमीटर तक नहीं खुलता तब तक नॉर्मल डिलीवरी संभव नहीं हो पाती। दोस्तों, मैं आपको यहाँ यह भी बता दूं कि जब Cervix के मुंह पर लगा हुआ म्यूकस प्लग हट जाता है, जो कि पूरी प्रेगनेंसी के दौरान गर्भाशय के मुंह को ब्लॉक करके रखता है यानी कि बंद करके रखता है, लेकिन प्रेगनेंसी के आखिरी समय में जब म्यूकस प्लग हट जाता है और डिस्चार्ज के रूप में बाहर निकलता है, मांसपेशियों के फटने से म्यूकस प्लग के बाहर निकलते समय इसमें ब्लड का कुछ हिस्सा भी मिल जाता है और बाहर निकलते समय इसका रंग लाल गुलाबी भी हो सकता है या फिर इसमें ब्लड की धारियां भी दिख सकती हैं या फिर चिपचिपे पदार्थ के साथ खून के धक्के के रूप में भी बाहर निकल सकता है। दोस्तों, जिस प्रकार अगर हम किसी बोतल को उल्टा करें तो बोतल के मुंह पर लगा ढक्कन उस बोतल के अंदर पड़े लिक्विड को गिरने से बचाता है, ठीक उसी प्रकार जो म्यूकस प्लग होता है वह गर्भाशय यानी कि बच्चेदानी के मुंह को बंद करके रखता है। ये एक तरह का अवरोधक होता है जो पूरी प्रेगनेंसी के दौरान गर्भाशय को बाहरी बैक्टीरिया से बचाता है और जब डिलीवरी का समय नज़दीक आता है तो Cervix यानी कि गर्भाशय ग्रीवा नरम होकर फैलने लगती है, जिससे कि म्यूकस प्लग अपनी जगह पर टिक नहीं पाता और बाहर निकलने लगता है। Cervix पर रहते हुए ये गाढ़ा होता है, लेकिन जब बच्चा जन्म के लिए तैयार होता है तो एस्ट्रोजन का लेवल म्यूकस प्लग को पतला करता है ताकि ये आसानी से बाहर निकल सके। तो यह पतला होकर डिस्चार्ज होने लगता है यानी कि अपनी जगह से हट जाता है और जब ये बाहर निकलता है तो दर्द भरे संकुचनों यानी कि कॉन्ट्रैक्शंस के साथ धीरे धीरे Cervix यानी कि बच्चेदानी का मुंह खुलना शुरू हो जाता है। दोस्तों, साथ ही मैं आपको यह भी बता दूं कि गर्भ में जो बच्चा होता है वह सीधा गर्भाशय के अंदर नहीं होता, बल्कि वह एमनियोटिक फ्लूइड से भरी पानी की थैली यानी कि एमनियोटिक सैक में होता है और पूरी प्रेगनेंसी के दौरान इसी एमनियोटिक सैक यानी कि पानी की थैली में बच्चे का संपूर्ण विकास होता है और प्रेगनेंसी के आखिरी समय में जब पानी की थैली फटती है तो गर्भाशय और योनि के माध्यम से ये पानी बाहर आने लगता है, जिसे कि पानी की थैली का फटना या वाटर ब्रेक कहते हैं। इस दौरान एमनियोटिक सैक यानी कि झिल्ली के टूटने से कुछ हार्मोन और रसायन भी बाहर निकलने लगते हैं, जो कि दर्द भरे कॉन्ट्रैक्शंस यानी कि संकुचन पैदा करते हैं और महिला को ये संकुचन पानी निकलने के कुछ घंटे बाद महसूस हो सकते हैं। दोस्तों, प्रेगनेंसी के आखिरी समय में जब म्यूकस प्लग बाहर आ जाता है तो इसका मतलब है कि पानी की थैली फटने का समय पास आ गया है। हालांकि कई बार कुछ मामलों में म्यूकस प्लग का बाहर आना और पानी की थैली का फटना दोनों काम एक साथ भी होते हैं।
या फिर म्यूकस प्लग के बाहर आने के एक या दो दिन बाद भी पानी का रिसाव हो सकता है। म्यूकस प्लग के बाहर आने और पानी की थैली फटने पर गर्भवती महिला को तुरंत अपनी डॉक्टर के पास जाना चाहिए ताकि डॉक्टर जांच करके पता कर सके कि प्रसव का समय अभी कितना बाकी है, Cervix ka muh khulna शुरू हो चुका है या नहीं और अभी कितना खुला है। दोस्तों, पानी की थैली फटने और म्यूकस प्लग के बाहर निकलने या फिर डिलीवरी टाइम नज़दीक आने के अन्य लक्षणों के बारे में आप विस्तारपूर्वक अगर जानना चाहती हैं तो आप मेरे पिछले वीडियो देख सकती हैं, जिनका लिंक आपको आज की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, आखिर में मैं कहना चाहता हूं कि डिलीवरी का टाइम जब पास आता है तो Cervix समय आने पर अपने आप खुलने लगती है और ज़रूरी नहीं है कि डिलीवरी की ड्यू डेट पर ही यह ओपन हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।